आज हम लोग क्लास 11 पाठ रेखिक और समिकाएं लिनियार एनिक्विल्टी प्रश्णावली 6.3 का इंट्रोड़क्शन देखेंगे देखें अभी तक हमने क्या पढ़ा था कि दो चरो में रेखिक और समिकाएं मिला करती थी देखें दो चरो में रेखिक और समिकाएं और समिका होती थी ठीक ना देखें जैसे अभी तक हमको क्या मिला था जैसे 2x प्लस 3y ग्रेटर देन 6 है न कोई भी एक और समिका ले लिया इस प्रकार का मिलता था या 2x प्लस 3y लेस देन 6 इस प्रकार हो गया या कह सकते हैं 2x प्लस 3y ग्रेटर देन और इक्वाल टू 6 या 2x प्लस 3y लेस देन और इक्वाल टू 6 हमको इस प्रकार का यह अविस्विकाए एक मिलती थी जिसके इसका हम एक ग्राफ हीचते थे और एक छित्र दिखाते थी कि कौन सा जैसे इस समिका का कौन सा छित्र हल होगा ठीक ना? अब देखिए प्रशनावली 6-10-13 में क्या है अब हमको इस प्रकार के कई असमिकाएं मिल मिलेगा मिकाओं का निकाय है यह पुड़ा इसको बोलते है सिस्टम आफ इनिक्वेल्टी थी ना? इसमें हमको कहीं 2 मिलेगा कहीं 3-4-5 भी असमिकाएं मिलेंगी जिनको हम ग्राफ हीचेंगे और इसमें एक ऐसा उभाय निष्ट मतलब ऐसे छेत्र को देखेंगे जिसमें कोई विगर बिंदू ले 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 तो वो इन तीनों आसमिकाओं को संतुष्ट करेगा ठीक ना? तो हमको एक ऐसा च्छेत्र ज्याद करना है तो देखें इसको हल कैसे करते हैं? एक करके हम लोग हल करेंगे इसको ठीक ना? तो देखें करते हैं इसको तो चुकि हमको तीनों हल करना है तो हम क्या करें? इनको हम इधर लिख लेते हैं पहले ठीक ना? फिर एक करके असमिकाओं को लेंगे और इसको हल करेंगे ये लिख लिया देखें अब लिखेंगे पहली असमिकाओं से ठीक ना? असमिकाओं पहली असमिकाओं से ठीक ना? तो पहला लिख लेते हैं इसको लिख लेते हैं 5x प्लस 4y लेस देन और इक्वल टू 40 तो अगर हम इसको हल करनेंगे तो सबसे पहले इसको हम बराबर कर लेंगे ठीक ना? एक लाइन हमको मिलेगा गराब पर हीचने के लिए तो बराबर कर लिया अब हम इसमें yx और y कमाण रखेंगे ठीक ना? जैसे अभी तक किये वही चीज यहाँ भी है मगर अब यहाँ पर हम तीनर समिकाओं करेंगे तो yx यह y एक बार y कमाण 0 और एक बार y कमाण 0 कर लेंगे तो लिखेंगे x बराबर 0 रखने पर देखें यहाँ 0 रखेंगे तो 5 गुड़े 0 प्लस 4y बराबर 10 तो यह 0 हो गया यह आया देखें y कमाण कितना आ गया यह 40 है तो यह हो गया 40 पटे 4 तो यह हो गया 10 तो y कमाण 10 आ गया तो 0 पर यह 10 आ गया इसी प्रकार y बराबर 0 रखने पर देखते हैं रखने पर तो ये फो जाएगा 5X प्लस 4 गुड़े सुनने बराबर 40 ये पत्तो समाप्थ हो गिया तो ये आया 5X बराबर 40 तो इससे YX कमान कितना आ गिया 5, 8, 40 तो ये आ गिया YX कमान 8 आ गिया तो यहाँ पर हम 8 लिख लेते हैं यह 0 पर ठीक ना तो इससे हमको यह मिल गया अब हम इस पर ग्राफ ही देखेंगे तो देखें एक ग्राफ ही चलेते हैं हम यहाँ पर और यह y बराबर 10 पर लिखा है तो यह रहा यह अक्ष यह हो गया और यह y अक्ष यहाँ सुनें यह लिखें 2, 4, 6, 8, 10 2, 4, 6, 8, 10 2, 4, 6, 8, 10 यह हो गया 10, 10 यहाँ पर minus 2, minus 4, minus 6 देखें देखें जरूत नहीं है इसलिए हम इतना ही लिख देते हैं और यहाँ पर minus 2, minus 4 और minus 6 इसको भी छोटा कर लेते हैं यह y डैस हो गया, यह y यक्ष और यह y यक्ष डैस ठेक ना? इसको हम दिखाते हैं 0, 10 ते रहा यक्ष कमान 0, y कमान 10 तो यहाँ पर आजाएगा यह 0 और 10 फिर 8, 0 यह रहा 8, y कमान 0 ते रहा 8 और यह 0 हो गया, ठेक ना? अब इन दो बिंदों को लेकर प्लस 4y बराबर 10 ठेक न? 40 है, 40 हो गया अब देखें इसमें हमको इस लाइन के साथ कौन सा तल प्राप्त होगा? उपरी अर्ध तल या निचला अर्ध तल इसके लिए हमको क्या करेंगे? यह 0, 0 बिंदू रख के देखेंगे इस पर ठीना, अगर संतुष्ट कर जाएगा यह 0, 0 संतुष्ट करेगा मतलब यह हमको यह वाला अर्ध तल हो जाएगा ठीना, और अगर संतुष्ट नहीं करेगा तो हमको उस तरफ वाला अर्ध तल प्राप्त हो जाएगा तो जांच कर लेते हैं, जांच में देखें हम 0 0 ही लेख लेते हैं मूल बिंदू के लेते हैं मतलब x कमान 0 और ये y कमान 0 हो गया तो इसमें हम अगर रखेंगे तो देखें क्या प्राप्स जाएगा 5 गुड़े 0 प्लस 4 गुड़े 0 less than or equal to 40 तो ये पूरा 0 हो गया 0 छोटा है 40 के अगर क्या करें पर देखें हम ने दिखा दिया कि इस तरफ का ये वाला अरधतल होगा अब देखें ये वाला समी का अगर हल करें हम तो लिखेंगे, दूसरी असमिका से, क्या है, x is greater than equal to 2, तेर जाएगा, x बराबर 2 हो जाएगा, ठीक न, अब देखे, x बराबर 2 का मतलब होता है, कि y का कोई भी मान रखिए, minus 1, minus 2, minus 3, 1, 2, 3 रखिए, आपको x का मान हमेशा 2 आएगा, तो जब हम इसका, देखे, graph हीचेंगे, तो x बराबर 2 पर यहाँ पर इसे हीचेंगे, ये वाला, ठीक न, ये हो गया, तो ये क्या हो गया, x बराबर, ये 2 पर हो गया, ठीक न, x बराबर 2 का, लाइन इस प्रकार का हीचा जाता है, अब देखिए, इसमें बोला है कि बड़ा ह बराबर 2 से, अगर हम यहाँ पर जाच करना चाहें, तो अगर 00 रखें, देखे, 00 ये वाला रखेंगे, तो यहाँ पर देखे, 00 रखने पर, x कमान 0, greater than or equal to 2, ठीक न, y कमान तो है नहीं रखने के लिए, तो क्योल x कही मान रख लेते हैं, तो y क्या बोला, 0, 2 से बड़ा है जो असत्य है, तो हमको क्या पराप्त होगा, हमको ये वाला अर्धतल पराप्त होगा, ठीक न, ये वाला अर्धतल पराप्त होगा, अब तीसरी असमिका देखते हैं, देखे, इस तरह, आगे की परश्णों में, 4 असमिका, 5 असमिका भी दे रखा है, उनको हल करके, एक बढ़ावर 3 करके करेंगे तो देखे y कमान 2 4 यहाँ पर आएगा हमको ठीक ना तो यहाँ पर हम एक लाइन हीच लेते हैं ऐसे यक्ष अक्ष के समरांतर इस पर आकर लाइन हीचेंगे तो यह हमारा हो जाएगा y बढ़ावर 3 पर ठीक ना अगर हम इसमें जाच करें कि 0-0 रखके देख लेते हैं आपर देखे 0-0 रखके जाच करेंगे तो यह कमान तो नहीं है y कहीं मान रखेंगे तो जो y greater than or equal to 3 ठीक ना तो 0-3 से बढ़ा तो नहीं है तो लिखेंगे जो आसत्ते है यहां भी देखिए जो आसत्ते है ठीक ना तो आसत्ते है तो हमको इस तरफ नहीं मिलेगा हमको उस तरफ का मिलेगा तो देखिए हमको यह इस प्रकार के मिलेगा ठीक ना और जब इसका हम उभेनिस्ट बिंदू लिखेंगे तो देखिए ये वाला देखिए इस वाले से हमको ये उभेनिस्ट प्राप्त हो रहा ये वाला ठीक ना और इस वाले रेखा से देखिए हमको ये उभेनिस्ट ये मिल रहा है ठीक ना और इस वाले से ये प्राफ्थ हो रहा है तो ये उबहनीश छेत्र हमको ये प्राफ्थ हो गया ठीक ना तो देखे इसी प्रकार के सभी प्रश्न हमको हल कर रहे हैं तो देखे आगे देखते हम लोग प्रश्नावली 6 दसम लोग 3 देखते हैं